देख रहे हैं भारत समाचार और अब खबरों को विस्तार से देखेंगे। और सबसे पहले बात करेंगे एमएलसी चुनाव की, जहां पर 27 सीटों के लिए मतदान जारी है। इस वक्त की ये बड़ी और अहम खबर इस वक्त हम आपको बता रहे हैं। एमएलसी की 27 सीटों के लिए मतदान का जो सिलसिला है वो जारी हो चुका है। सुबह 10 बजे तक अब तक बीस दशमलव दो फीसदी मतदान हुआ है। मुरादाबाद की अगर बात करें तो यहां बिजनौर सीट पर बत्तीस फीसदी मतदान हुआ है। रामपुर बरेली सीट पर 10 बजे तक 15 प्रतिशत मतदान। पीलीभीत की बात करें तो शाहजहांपुर सीट पर सोलह दशमलव पांच शून्य फीसदी मतदान, तो वहीं सीतापुर में चौबीस प्रतिशत। रायबरेली की अगर बात करें तो रायबरेली में इक्कीस फीसदी मतदान और लखनऊ उन्नाव सीट पर पच्चीस दशमलव आठ छह फीसदी मतदान हुआ है। प्रतापगढ़ की बात करें तो यहां पर नौ दशमलव छह शून्य प्रतिशत, वहीं सुल्तानपुर में चौदह दशमलव छह छह प्रतिशत मतदान हुआ है। बाराबंकी की बात करें तो यहां पर सत्रह फीसदी अब तक मतदान हुआ है और बहराइच की अगर बात करें तो यहां पर अठारह फीसदी मतदान हुआ है। चुनावी जंग तेज है। गोंडा की बात करें तो बीस दशमलव पांच तीन प्रतिशत, वहीं अयोध्या में ग्यारह दशमलव चार सात प्रतिशत मतदान। बस्ती सिद्धार्थनगर की बात करें तो यहां पर बत्तीस प्रतिशत और देवरिया की अगर बात करें तो यहां पर चौदह दशमलव चार दो फीसदी मतदान हुआ है। अगर बात करें योगी के गृह जनपद की तो गोरखपुर में और महाराजपुर में मा, माफ कीजिएगा महाराजगंज में बाईस फीसदी मतदान हुआ है। बलिया में चौदह दशमलव पांच छह फीसदी वोटिंग की गई अब तक और जो आजमगढ़ से अब तक के आंकड़े सामने आए हैं उसमें तेरह दशमलव पांच फीसदी मतदान हुआ है। और गाजीपुर की बात करें तो गाजीपुर में सत्ताईस दशमलव दो सात फीसदी वोटिंग हुई है। जौनपुर में ग्यारह दशमलव दो सात प्रतिशत मतदान और वाराणसी में उन्नीस दशमलव सात आठ प्रतिशत मतदान। और इस वक्त हमारे साथ हमारे दो सहयोगी मौजूद हैं, लाइव हम उनसे बात करेंगे। सबसे पहले अभिषेक, हम आपसे बात करेंगे जो कि लखनऊ से मौजूद हैं। अभिषेक, अगर लखनऊ की बात करें तो अब जंग बहुत दिलचस्प हो गई है, वोटिंग का सिलसिला शुरू हो गया है, क्या कुछ अपडेट है आपके पास?
जी हाँ बिल्कुल, दो घंटे से ज़्यादा गुजर चुके हैं, तीसरा घंटे तीन घंटे लगभग पूरे हो चुके हैं।
जी
और अगर वोटिंग की बात की जाए तो ओवरऑल बीस फीसदी मतदान हुआ है लखनऊ में, जहां पर हम इस वक्त मौजूद हैं। लखनऊ उन्नाव क्षेत्र है, वहां पर पच्चीस फीसदी से ज़्यादा मतदान सुबह दस बजे तक हुआ था। मतदान चल रहा है यहाँ पे और जो स्थानीय जो यहाँ के पार्षद हैं उन्होंने मतदान किया है, भाजपा के विधायकों ने मतदान किया है, राज्यसभा के सांसद हैं ब्रजलाल, वो अभी पहुंचे हुए हैं मतदान करने के लिए। तो मतदान की प्रक्रिया चल रही है, शाम चार बजे तक ये चलती रहेगी। औसतन माना जाए कि बाकी और जो स्थानीय प्राधिकार क्षेत्र है वहां पर बेहतर स्थिति देखने को मिली, जहां पर तीस फीसदी से ज्यादा मतदान हो चुका है।
हम्म।
लखनऊ में अभी ये आंकड़ा पच्चीस फीसदी के आसपास दस बजे तक का था, ग्यारह बजे तक ये आंकड़ा और भी बढ़ने की उम्मीद है। तो मतदान चल रहा है और बीजेपी का पूरा फुल क्लेम बन रहा है इसमें।
जी।
वो कह रहे हैं कि हमारे ज्यादा जनप्रतिनिधि चुन के आए हुए हैं, इसलिए हमारी इन सत्ताईस सीटों में से मैक्सिमम सीटें हम जीतते हुए दिखाई दे रहे हैं।
यानी कि अभिषेक, जिसका सत्ता पक्ष पर कब्जा होता है, कहा जा सकता है एमएलसी चुनाव भी कहीं ना कहीं उसके पक्ष में होते नजर आते हैं।
ये बीजेपी का क्लेम है, जबकि समाजवादी पार्टी का अभी भी कह रही है कि स्थानीय प्रभाव, प्रशासन का प्रभाव इसमें बना हुआ है।
अभिषेक, यानी कि जो चुनावी जंग है बहुत ही ज्यादा दिलचस्पी के साथ बढ़ती जा रही है बिना किसी विरोध के।
देखिए, समाजवादी पार्टी ने अपनी स्ट्रेंथ दिखाई है, ये कहने में गुरेज नहीं होगा, क्योंकि नौ सीटों पर निर्विरोध जीत भले ही बीजेपी को हासिल हो गई, लेकिन सत्ताईस सीटों पर आज वोटिंग हो रही है। ये साबित कर रहा है कि समाजवादी पार्टी ने अपनी स्ट्रेंथ दिखाई है। इससे पहले जब दो बार इससे पहले इसी स्थानीय प्राधिकार के चुनाव हुए हैं तो वोटिंग की नौबत नहीं आई है। ऐसे में माना जा रहा है कि समाजवादी पार्टी ने अपनी स्ट्रेंथ दिखाई है। नौ सीटों पर भले ही उसको कई जगहों पे पर्चे वापस लेने पड़े हों, लेकिन आज सत्ताईस सीटों पर मतदान की प्रक्रिया चल रही है। यानी सपा के लोग इस लड़ाई में बने हुए हैं, ये कम से कम ये बात आज दिख रही है। लेकिन ये बात भी सही है कि माना, माना जाता है ये अमूमन कि सत्ता का चुनाव होता है।
जी।
सत्ता में रहने का मतलब है कि आपके जनप्रतिनिधि ज्यादा संख्या में है, ज्यादा संख्या में है मतलब इस चुनाव में भी आपकी जीत की संभावना ज्यादा हो जाती है। और इसीलिए बीजेपी कह रही है कि हमारे ज्यादा जनप्रतिनिधि हैं, इसलिए जीत हमारी होगी।
बिल्कुल अभिषेक, आप हमारे साथ बने रहिएगा, आपसे और भी अपडेट हम लेते रहेंगे। चुनावी जंग बहुत तेज नजर आ रही है, मतदान का सिलसिला शुरू हो गया है और तमाम जो प्रत्याशी हैं उनकी किस्मत इस वक्त जो बैलेट बॉक्स है उसमें कैद हो गई। और हमारे साथ रोहित, हमारे साथ हमारे सहयोगी रोहित इस वक्त मौजूद है। रोहित, अगर हम बात करें रायबरेली की तो रायबरेली में क्या कुछ तस्वीरें नजर आ रही हैं चुनाव को लेकर?
जी बिल्कुल, मैं बताना चाहूंगा अगर रायबरेली की बात किया तो रायबरेली में 10 बजे तक 21 फीसदी मतदान हो चुका है। तो कहीं नहीं मतदाताओं में काफी जोश दिखाई पड़ा, काफी उत्साह दिखाई पड़ा। पीछे देख सकते हैं किस तरह से लंबी लंबी कतारों में यहाँ पे जो है मतदाता खड़े हुए अपने मतदान का प्रयोग करने के लिए। सुबह जरूर थोड़ी सी भीड़ कम दिखाई देती है, लेकिन अब भीड़ लगातार बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। कहीं ना कहीं जो मतदाताओं में काफी उत्साह देखने को मिल रहा है। दिव्यांग मतदाता भी अपने मताधिकार का प्रयोग करने के लिए जो है अपने मतदान स्थल पर पहुंच रहे हैं। तो कहीं ना कहीं रायबरेली में जो है मतदाताओं में काफी उत्साह देखने को मिल रहा है।
बिल्कुल रोहित, बहुत उत्साह मतदाताओं में देखने को मिल रहा है। अगर प्रशासन की बात करें तो क्या कुछ तैयारियां प्रशासन ने की थी और पूरी तरीके से सकुशलता से मतदान को संपन्न करवाया जा रहा है वहां पर?
से ही जो, जो चेकिंग अभियान शुरू कर दिया जाता है, उसका मतदान स्थल पर लोग पहुंचते हैं, फिर जहां मताधिकार का प्रयोग करना है वहां पर एक बैरिकेडिंग लगाई जाती है। तो कहीं ना कहीं सुरक्षा व्यवस्था के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। मतदान केंद्र के बाहर जहां पुलिस विभाग जो है वो उसके जिम्मे में सुरक्षा व्यवस्था रहती है, वहीं मतदान केंद्र के अंदर अर्धसैनिक बल तैनात किए गए हैं, जिनके, जिसके कंधों पर जो है इसकी सुरक्षा व्यवस्था का भार लादा गया है। तो कहीं ना कहीं जो है पूरी कड़ी सुरक्षा व्यवस्था के बीच जो मतदान संपन्न कराया जा रहा है।
बिल्कुल रोहित, तो तमाम जो तस्वीरें हम आपको लगातार दिखा रहे हैं, एमएलसी चुनाव की जंग है और कई प्रत्याशियों की किस्मत का फैसला आज कैद हो जाएगा, जिसके बाद 12 तारीख को नतीजे आएंगे। तस्वीरें आप देख रहे हैं एमएलसी चुनाव की 27 सीटों के लिए वोटिंग का सिलसिला लगातार जारी है और तमाम जगह की खबरें हम आपको बता रहे हैं। 27 सीटें हैं और सुबह अगर 10 बजे तक की बात करें तो अब तक 20.2 फीसदी मतदान हुआ है। बिजनौर पर 32 फीसदी मतदान हुआ है और बरेली सीट पर 10 बजे तक 15 फीसदी मतदान हुआ है। यानी कि मुकाबला बेहद दिलचस्प है और कहा जा सकता है कि जिसकी सत्ता होती है उसके जो जीतने के चांसेस होते हैं वो हालांकि थोड़े ज्यादा होते हैं। सत्ता पक्ष की हनक साफ देखने को मिलती है इस एमएलसी चुनाव में। तो जिस तरह से फरवरी में विधानसभा के चुनाव हुए, बीजेपी ने अपना शासन दोहराया, उसके बाद अब एमएलसी चुनाव को लेकर तैयारियां पूरी हो गई और आज जो चुनावी जंग है वो भी नजर आ रही है। UTTAR PRADESH में एमएलसी चुनाव के लिए 36 सीटों पर।